असलाम आलेकूम आज हम राएंगे चौकलेट स्पंज केक इसके लिए हमने है पे लिया है एक बावल में तीन अंडा यह रूम टेंप्रेचर पे है फ्रीज का अंडा नहीं लेना है इसके अंडर डालेंगे थ्री फोर्थ कप पॉडर शुगर आप मिक्सी जार में डालकर पीस लें शुगर को अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे तो यहां पर मैंने इसे अच्छी से मिक्स कर लिया है अब इसके अंडर डालेंगे तो आप मैदा को पहले चान लें वन फॉर्थ कप कोको पॉडर एक टीस्पून बेकिंग पॉडर एक टीस्पून वैनिला एसंस अब इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यहां पर मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है अब यहां पर मेरे पास है एक छोटी सी कडाही इस पर मैंने बटर पेपर लगा दिया है और तेल से से ग्रीस कर दिया है तो बैटर को हम इसके अंदर डाल देंगे एक बार इसे हलके से टैप कर देंगे इसके उपर थोड़ा समय डाले हूँ कटे हुए बादाम दो से तीन मिनट मेडियम ही पर अब इसके उपर हम केक वाली कड़ाई रख देंगे इस तरह से अब इसे हम कवर कर देंगे और इसे लो हीट पर 20-25 मिनट तक हम पका लेंगे अब इसे हम चेक कर लेते हैं टूथपिक दिम क्लीन है तो यह हमारा केक हो गया है अब इसे हम नीचे उता लेते हैं तो यहां पर मैंने इसे नीचे उता लिया है यह भी बहुत गरम है यह जब थोड़ा थंड़ा हो जाए फिर इसे हम निकाल के बताएंगे तो यहां पर अभी केक थंड़ा हो गया है अभी पूरा ठंडा नहीं हुए है थोड़ थोड़ गरम है तो इसे हम प्लेट में पलट देते है इसका बटर पेपर निकाल देंगे तो यहां पर हमारा कड़ा हाई में बनके केक तयार हो गया है इसके मैंने पीस्ट कार दिये हैं इस तरह से और यह बनाना तो बहुत ही आसान है तो आप इसे शाम की चाय पर फटा फट बना सकते हैं इंशाला फिर मिलूँगी एक और रेसिपी के साथ क ocup में अचरा बना की आसे हैं यहां ग tuv सिकरा बना鐵 हो जए बना यहांए एक प्रशायς आसा माना जा में इसा है आसाम प्रशाज बเลूँ कर अरहां है इसे तो प्सकाया लाड़ों को रख़ यहां दिया रहा करते हैं शहायं करिछं़ इस नहां जो